जी हाँ नमस्कार, आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। चार पदों के लिए नए सिरे से होगी डॉक्टरों की भर्ती। कुल मिलाकर आपको बता दें कि 2903 एमबीबीएस ने किया था आवेदन। हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी को लेकर गंभीर। 450 पदों पर डॉक्टरों की भर्ती प्रक्रिया शुरू, जल्द ही आएगी लिखित परीक्षा। ये देख सकते हैं कि हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज प्रदेश के सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी को लेकर गंभीर हैं। यही वजह है कि उन्होंने इस कमी को पूरा करने के लिए निर्देश स्वास्थ्य अधिकारियों के लिए दिए हैं। जल्द ही 450 पदों पर डॉक्टरों की भर्ती के लिए आवेदन मांगे जाएँगे। इसके बाद लिखित परीक्षा करवाकर अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी को काफ़ी हद तक पूरा किया जाएगा। हालाँकि इससे पहले भी स्वास्थ्य विभाग ने चार सौ एमबीबीएस डॉक्टरों की भर्ती के लिए आवेदन मांगे थे। खास बात है कि इस पर करीब 2903 डॉक्टरों ने नौकरी पाने के लिए आवेदन भी किया था, मगर एक मौके पर भर्ती खारिज होने की वजह से उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ा था। अधिकारियों का कहना है कि इतने कम समय में अधिक तादाद में आवेदन मिलना प्रदेश सरकार की, कह सकते हैं कि मिलना प्रदेश सरकार की बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं का परिणाम है। आज भी डॉक्टरों का सरकारी अस्पताल में काम करने के प्रति रुझान है। और इसके साथ साथ हम आपको बता दें कि मेरिट के आधार पर होगी भर्ती। इसके बाद की जाएगी 342 पद डॉक्टरों की अलग से भर्ती। आपको बता दें कि चार के साथ साथ 342 पदों पर भी भर्ती हो जाएगी। टोटली कह सकते हैं कि 800 के लगभग पद हो जाएँगे। तो ये डॉक्टर्स की भर्ती है, इसके लिए प्रशासन गंभीर है, स्पेशल तौर पर गृह मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज जी। तो देखने वाली बात होगी कि कब ये भर्ती अंतिम पड़ाव पर चलती है और किस तरह ये भर्ती होती है। पहले भी ये भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए थे, लेकिन ऐन वक्त पर खारिज भी हो गए थे। तो धन्यवाद। जॉब और जॉब से रिलेटेड अधिक जानकारी के लिए इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।